हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। बिजी लाइफस्टाइल और गलत खान पान के कारण शरीर पर एक्स्ट्रा चर्बी बढ़ने लगती है, जिसकी वजह से मोटापा बढ़ता है। इससे निपटने के लिए न्यूट्रिशनिस्ट ने कुछ चीज़ें को खाने की सलाह दी है। बढ़ते वजन के कारण लोगों को दिल से जुड़ी परेशानियां, high blood pressure, type two diabetes, stroke जैसी तमाम परेशानियों का खतरा रहता है। ऐसे में वजन घटाना या मेंटेन करने में लोग तमाम तरह के तरीकों को अपनाते रहते हैं। एक्सपर्ट्स ने बताया फैट लॉस के लिए आप ये साइंटिफिक फूड्स का यूज़ कर सकते हैं। नंबर वन, छाछ यानी बटर मिल्क। छाछ में कैलोरी की मात्रा कम होती है, ऐसे में ये वजन घटाने में मदद करती है। छाछ भूख शांत करती है, ऐसे में दोपहर के समय आप छाछ पी सकते हैं। नंबर टू, मूंग दाल। मूंग दाल प्रोटीन और फाइबर से भरपूर होती है। भूख शांत करने वाला हार्मोन बढ़ता है, जो आपको लंबे समय तक भरा रखने में मदद करता है। इसी के साथ दाल में प्रोटीन का थर्मिक इफेक्ट पेट की चर्बी कम करने के लिए सुपर फूड बनाता है। Number three, chia seeds. Weight loss के लिए चिया सीड्स काफ़ी फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें फाइबर और प्रोटीन होता है। ये बीज पेट को लंबे समय तक भरा रखने में मदद करते रहते हैं। चिया सीड्स में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, ऐसे में ये वेट लॉस कंट्रोल करने में मदद करते हैं। नंबर फोर, फूल गोभी। फूल गोभी में भी फाइबर और प्रोटीन की अच्छी मात्रा होती है। ये वेट लॉस के लिए परफेक्ट फूड है। अगर आप शरीर में जमा एक्स्ट्रा चर्बी को कम करना चाहते हैं तो डाइट में इसे शामिल कर सकते हैं। नंबर फाइव, रागी। रागी भी फैट कम करने में मददगार साबित होती है। इसमें प्रोटीन और फाइबर होता है जो भूख को कम करने में मदद करते हैं। इसी के साथ ये वेट लॉस में मदद करते हैं। वैसे तो हर व्यक्ति की शारीरिक संरचना और उसके द्वारा की जाने वाली मेहनत के हिसाब से खान पान की आवश्यकता अलग अलग होती है। शरीर का वजन कम करने के लिए कम कैलोरी लेनी चाहिए और इसके लिए बैलेंस डाइट चार्ट बनाना बहुत ज़रूरी है। दिमाग सुचारू रूप से कम करे और शरीर थके नहीं। इन बातों को ध्यान में रखते हुए 1200 से 1800 कैलोरी की आवश्यकता होती है। इतनी कैलोरी ऊर्जा के रूप में शरीर में बेहतर ढंग से संचारित हो जाती है, जो कि फैट के रूप में नहीं जमती। तीन मुख्य भोजन जैसे नाश्ता, दोपहर का खाना और रात का खाना 300 से 350 कैलोरी का रखें। बाकी बचे 300 कैलोरी में स्नैक्स तथा अन्य चीज़ों को रखें। बीवरेज के तौर पर ग्रीन टी अपनाएं। ग्रीन टी वजन कम करने में सहायक है। जो भी खाना खाएं सभी गेहूं से बना हो या ब्राउन चावल हो, मैदा या सफ़ेद चावल ना खाएं।
आपको नाश्ता दोपहर के भोजन और रात के खाने में ऐसे डिवाइड करें। सुबह उठते ही पानी पिए, हो सके तो कम से कम दो गिलास और ज़्यादा से ज़्यादा एक लीटर। पानी हल्का गुनगुना होगा तो अच्छा है। नाश्ता में हो सके तो आप ओट्स बनाएँ, मगर ये इंस्टेंट ओट्स ना हो। सादे ओट्स का पैकेट लाएँ और इसमें प्याज, लहसुन, दालचीनी, ज़रा सी मंगरेल यानी कलौंजी डालें। बाकी नमक वगैरह तो डालना ही है। इसमें मौसम के हिसाब से सब्जियाँ डाल सकते हैं। हो सके तो ब्रोकली ज़रूर डालें या कॉर्नफ्लेक्स और डबल टोन दूध, या अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो तीन या चार उबले अंडे का सफ़ेद हिस्सा। चाहे तो बिना चीनी वाला नींबू की सिकंजी सिकंजी पहले पिए, बाद में अंडे खाएँ। या कभी-कभी आप नाश्ते में दही के साथ उबला आलू भी खा सकते हैं। इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं। ब्रंच में आप क्या खा सकते हैं? पाँच से दस बादाम, साथ में कॉफ़ी या ग्रीन टी या अदरक, तुलसी, दालचीनी, इलायची वगैरह की चाय। बस इसमें चीनी के बजाय शुगर फ्री हो। लंच, एक कटोरी ब्राउन राइस, सलाद, मल्टीग्रेन आटे की एक या दो रोटी और दाल। शाम की चाय, कोई वेज सूप या भुने चने के साथ या कॉफ़ी या ग्रीन टी। चाहे तो आप स्प्राउट्स भी ले सकते हैं। रात का खाना, एक कटोरा वेज सूप, एक कटोरा सलाद या एक बड़ा कटोरा पपीता या एक कटोरा भरकर सब्जियाँ। इसमें लहसुन, प्याज ज़रूर हो या नॉन वेजिटेरियन है तो तीन एग वाइट या डेढ़ सौ ग्राम चिकन ब्रेस्ट या दो लेग पीस। ज़रूरी नहीं कि आप इन्हीं चीज़ों का सेवन करें, ज़रूरी ये है कि आप कैलोरी की मात्रा सही लें। इसके साथ ही तरल पदार्थों का अधिक सेवन और व्यायाम को भी अपनी दिनचर्या में शामिल करना होगा। आप सलाद खा सकते हैं, लो कैलोरी फूड ले सकते हैं, मोटे अनाज खा सकते हैं, शहद और नींबू को शामिल कर सकते हैं, खट्टे फल, सूप, पालक, सेब, दाल, दलिया, अंडा, विनेगर, एवोकाडो, आप ये सब चीज़ें अपनी डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं। फिलहाल आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।